नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि sioban tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, sioban tablet को कैसे लेना चाहिए और sioban tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि sioban tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। सियोबैन एक ब्रांड नेम है। sioban tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन अल्बेंडाजोल 400 mg होता है। sioban tablet का उपयोग पेट में कीड़ों को मारने के लिए किया जाता है। sioban tablet पेट में कीड़ों को मारकर और स्टूल के जरिए पेट के कीड़ों को शरीर से बाहर निकालने में मदद करती है। पेट में कीड़ों की समस्या सबसे अधिक बच्चों में होती है। बच्चों के पेट में कीड़े होना एक सामान्य बात है, लेकिन पेट में कीड़े बड़ों को भी या किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकते हैं। पेट के कीड़े जीवित रहने के लिए भोजन से ग्लूकोज, विटामिन्स, मिनरल्स और एनर्जी सोख लेते हैं और पेट में कीड़े होने पर व्यक्ति को खाया पिया अच्छी तरह से नहीं लगता है, जिसकी वजह से शरीर में कमजोरी होना, वजन का कम होना, पेट में दर्द होना और भूख कम लगना आदि लक्षण पेट में कीड़े होने पर हो सकते हैं। इसके अलावा शरीर में थकान रहना, लगातार कब्ज की समस्या रहना, खाना खाने के तुरंत बाद मल के लिए जाना, पेट में गैस बनना और दस्त होना आदि लक्षण भी पेट में कीड़े होने पर हो सकते हैं। बच्चों के पेट में कीड़े होने पर बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है। पेट में कीड़ों की जांच करने के लिए डॉक्टर स्टूल टेस्ट करवा सकता है। स्टूल टेस्ट की मदद से यह आसानी से पता लगाया जा सकता है कि आपको पेट में कीड़ों की समस्या है या नहीं। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में sioban tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में sioban tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द होना, सिरदर्द होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, भूख कम होना और त्वचा पर खुजली होना आदि साइड इफेक्ट्स sioban tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि sioban tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। sioban tablet को फैटी भोजन करने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। फैटी भोजन का मतलब है कि जिसमें फैट का लेवल ज्यादा हो, जैसे दूध, घी, अंडे आदि। आमतौर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर पेट के कीड़ों को साफ करने के लिए सियोबैन 400 mg tablet की एक टैबलेट को केवल एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। पेट में कीड़ों की समस्या ज्यादा गंभीर होने पर डॉक्टर 2 सप्ताह बाद sioban tablet को दोबारा भी लेने की सलाह दे सकता है। sioban tablet को लेने से पहले आपको sioban tablet को मुंह में अच्छी तरह चबा लेना चाहिए। उसके बाद एक गिलास दूध या एक गिलास पानी पीना चाहिए। sioban tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है।
दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि sioban tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर और शरीर में खून की कमी बहुत ज्यादा होने पर sioban tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना sioban tablet को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए sioban tablet का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को sioban tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका sioban tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।